Hello everyone, welcome to our channel extra learning. आज इस वीडियो में हम लोग class5 के english की बुक blossom का lesson2 the smell of bread and the soundofmoney को बिल्कुल लाइन बाय लाइन समझेंगे। ये इस चैप्टर के सारे हार्ड वर्ड्स हैं जिनका मतलब आप लोगों को समझने में परेशानी हो सकती है। इन सारे वर्ड मीनिंग को आप लोग लर्न कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लीजिए, तब आपको ये चैप्टर समझने में ज़्यादा आसानी होगी। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले वार्मर को कर लेते हैं। Question first, have you ever been to a shop selling bakery items? क्या आप लोग कभी ऐसे किसी दुकान पे गए हैं जो बेकरी के आइटम्स को बेचते हैं? अगर गए हैं तो लिखेंगे यस, और अगर नहीं गए हैं तो लिखेंगे नो। बेकरी के आइटम्स यानी वो सारे खाद्य पदार्थ जिनको कि बेक करके बनाया जाता है, जैसे कुछ बिस्किट्स होते हैं जो बेकरी में बनते हैं, मैदे का केक भी बनता है और पाव रोटी भी बनता है। Question 2, have you smelled the delicious products there? क्या आपने कभी वहाँ पर यानी कि बेकरी के दुकान पर स्वादिष्ट प्रोडक्ट्स को स्मेल किया है, उनका गंध लिया है? अगर लिया है तो लिखेंगे यस, और अगर नहीं लिया है तो लिखेंगे no. Question third, how did you feel? Bakery products का गंध लेने के बाद आपको कैसा महसूस हुआ था? बेकरी प्रोडक्ट्स के स्मेल मुझे बहुत स्वादिष्ट लगे थे। I felt delicious fragrance of baked cakes. अब अपने चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। There was once a stingy baker but he baked delicious bread. एक समय की बात है, एक बेकर था जो बहुत कंजूस था, लेकिन वो बहुत स्वादिष्ट ब्रेड बनाता था। There was a poor man, एक गरीब आदमी भी था। He wished to enjoy sweet smelling bread but he did not have any money. अब आप लोग सोचिए, अगर कभी ऐसा हो कि आपको कोई चीज़ खाना है लेकिन उसे ख़रीदने के लिए आपके पास पैसे ही नहीं हैं, तो इसका क्या उपाय होगा? आप लोग अपने अपने उपाय को मुझे कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पे हम लोग स्टोरी पढ़कर ये जानते हैं कि वो गरीब आदमी क्या किया। So he would stand outside the bakery every day enjoying the nice smell of baking bread. वो गरीब आदमी बेक्ड की हुई पावरोटी का आनंद लेना चाहता था। इसी कारण से वो हर दिन बेकरी वाले दुकान के आगे जाकर और उस बेकरी के ब्रेड के गंध का आनंद लेता था, क्योंकि उस पावरोटी को खरीदने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे। The baker was very angry with the poor man.
जो बेकर था यानी कि जो दुकानदार था वो बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया उस गरीब आदमी से। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि दुकानदार क्यों गुस्सा आ गया, गरीब आदमी तो केवल बाहर खड़े होके गंध ही ले रहा था। तो दुकानदार इसलिए गुस्सा आ गया क्योंकि he felt that anyone who smelled his delicious products should pay for the smell. दुकानदार इसलिए गुस्सा आ गया क्योंकि वो सोचता था कि हर वो इंसान जो उसके बेक्ड की हुई पाव रोटी का गंध भी लेता है तो उसको भी गंध के लिए पैसे चुकाने होंगे। अब ये क्या, दुकानदार को गंध लेने के भी पैसे चाहिए और गरीब आदमी के पास पैसे ही नहीं हैं। अब इनके झगड़े का क्या उपाय है और कौन फैसला करेगा? तो आइए स्टोरी को आगे पढ़ते हैं। So he took the poor man to the court. जो बेकर था वो उस गरीब आदमी को कोर्ट में लेके चला जाता है। द जज heard the baker's complaint patiently. जज बहुत धीरज पूर्वक बिल्कुल शांति से उनके शिकायत को सुनते हैं। Then he asked the poor man, do you have any money? उसके बाद उस गरीब आदमी से पूछते हैं जज कि क्या तुम्हारे पास थोड़ा भी पैसा है? यहाँ तक पढ़ के ये लगता है कि जज ये फैसला करेंगे कि गरीब आदमी के पास जितने भी पैसे होंगे वो बेकर को दे देंगे। देखते हैं असलियत में क्या होता है इस कहानी में। आगे पढ़ते हैं। The poor man searched his pockets and produced two small coins. गरीब आदमी अपने पॉकेट को तलाशता है और उसमें देखता है दो छोटे सिक्के मिल जाते हैं उसे। This is all the money I have, he said to the जज। उसके बाद वो जज से कहता है कि उसके पास यही दो सिक्के हैं। द जज took the money from the poor man. जज जो रहते हैं उस गरीब आदमी से वो पैसे को ले लेते हैं। The baker was delighted. ये देखकर वो बेकर बहुत खुश हो जाता है। बेकर को लगता है कि उसे अब पैसे मिलने वाले हैं। He smiled and eagerly held out his hand to take the money from the जज। बेकर मुस्कुराने लगता है और खुशी के मारे उत्सुक होकर के अपने हाथ को जज की तरफ बढ़ाता है ताकि वो पैसे को ले ले। But the जज did not give money to the baker. जज जो हैं वो पैसे को बेकर को नहीं देते हैं। He only jingled the coins together. वो केवल दोनों कॉइन्स को खनखनाते हैं। He then returned them to the poor man. उसके बाद उन पैसों को वो वापस गरीब आदमी को दे देते हैं और कहते हैं, punishment should fit the crime. सजा भी जुर्म के हिसाब से होना चाहिए, जैसा गुनाह है वैसा ही सजा होना चाहिए। The price for the smell of the bread should be the sound of the money.
पावरोटी के सुगंध को लेने की कीमत पैसे नहीं बल्कि पैसों की आवाज़ होनी चाहिए। तो ये जज का फैसला होता है। यहाँ पे ये चैप्टर एंड होता है। इस चैप्टर में टोटल थ्री कैरेक्टर्स थे, एक जज, दूसरा गरीब आदमी और तीसरा बेकर यानी पावरोटी बेचने वाला दुकानदार। गरीब आदमी के पास पावरोटी खरीदने के बिल्कुल भी पैसे नहीं थे, लेकिन वो पावरोटी का आनंद लेना चाहता था, इसीलिए वो पावरोटी के दुकान के आगे रोज़ जाकर उसके सुगंध को लेता था। दुकानदार को गरीब आदमी की ये आदत बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। दुकानदार का ये कहना था कि गरीब आदमी को उसके पावरोटी का गंध भी लेने के लिए पैसे चुकाने होंगे, इसीलिए वो गरीब आदमी को कोर्ट में लेके चला जाता है और कोर्ट में अंतिम फैसला जो होता है वो गरीब आदमी के पक्ष में होता है। जज ये कहते हैं कि सज़ा भी जुर्म के हिसाब से मिलेगी, इसीलिए पावरोटी के गंध को लेने की कीमत पैसे नहीं बल्कि पैसे की खनखनाहट की आवाज़ है। यहाँ पे हमारा ये वीडियो एंड होता है। If you like this video please do like, subscribe and comment. It gives us motivation.